नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। पटना के दानापुर में स्कूल जाने के दौरान नाव पर सवार एक शिक्षक की गंगा नदी में डूबने से मौत हो गई थी। इस घटना के बाद डबल इंजन सरकार की नींद आखिरकार खुल गई है। ऐसी घटना फिर से ना हो, इसको देखते हुए शिक्षा विभाग सभी जिलों को आदेश जारी किया है और बाढ़ के दौरान स्कूलों को बंद करने का अधिकार DM को दे दिया है। जी हाँ, शिक्षा विभाग की तरफ से एक लेटर जारी हुआ है सभी जिला पदाधिकारियों को, जिसमें स्कूल को बंद करने का अधिकार DM को दिया गया है। दरअसल दानापुर के गंगा घाट पर शुक्रवार को स्कूल जाने के दौरान बीपीएससी शिक्षक अविनाश कुमार गंगा की तेज धार में बह गए, जिससे उनकी मौत हो गई थी। अभी भी उनके शव की खोज जारी है। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम खोज रही है उनके शव को। आज एक मौन जुलूस भी निकाला गया शिक्षकों द्वारा और उन, उनसे उन्होंने मांग की है कि जो बाढ़ग्रस्त इलाके हैं उनको वहाँ जो स्कूल हैं उनको बंद करने का अधिकार उनको मिले और अब शिक्षा विभाग ने लेटर भी जारी कर दिया है। अविनाश नाव पर सवार होकर स्कूल जा रहे थे, उनके साथ कई और शिक्षक भी नाव पर मौजूद थे और कहा जा रहा है, जो प्रत्यक्षदर्शी शिक्षिकाएं हैं और शिक्षक हैं, उन्होंने कहा कि नाव पर वो पैर रख रहे थे, लेकिन इसी दौरान उनका पैर फिसल गया। चूँकि बारिश हो रही थी, उन्होंने अपने दो, दो चक्के वाहन को उन्होंने अपने नाव पर सवार किया। उसके बाद वो खुद चढ़ रहे थे, बारिश होने लगी, बारिश की वजह से वो रुक गए। उसके बाद जब बारिश थमी तो वो नाव पर सवार होने लगे और इसी क्रम में उनका पैर फिसल गया और गंगा की तेज धार में वो बह गए। घटना के विरोध में उनके साथ मौजूद शिक्षकों ने शिक्षा विभाग के खिलाफ जमकर प्रदर्शन भी किया था। इस घटना के बाद शुक्रवार की देर शाम शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को आदेश जारी किया। दियारा इलाके में स्थित स्कूलों के शिक्षकों के लिए नाव के साथ साथ लाइफ जैकेट उपलब्ध कराने का निर्देश सभी DM को दिया गया था। अब शिक्षा विभाग ने बड़ा फैसला लेते हुए सभी जिलों के DM को यह अधिकार दे दिया है कि बाढ़ की स्थिति को देखते हुए वह अपने जिलों में स्कूलों को बंद करने का अधिकार जारी कर सकते हैं। बता दें कि मानसून के जोर पकड़ने के बाद bihar में करीब करीब सभी नदियां उफान पर हैं। कई जिलों में निचले इलाकों में नदी का पानी घुसने से बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। खासकर दियारा इलाके में बाढ़ के हालात बने हुए हैं। इन इलाकों में स्थित स्कूलों में आने जाने के लिए शिक्षक नाव का सहारा ले रहे हैं। नाव की सवारी के दौरान उनकी जान पर खतरा रहता है। जान जोखिम में डालकर वो स्कूल जा रहे हैं। अब इसे देखते हुए शिक्षा विभाग ने यह फैसला लिया है कि सभी DM को अधिकार ये मिलेगा कि वो अपने ज़िले में स्कूल को बंद करने का आदेश दे सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।